नवश्कार मैं मुनाली पाने और आप देख रहे हैं न्यूस 28 भुपाल में कॉंग्रेस नेता और भुपाल के पुर्व मुख्य मंत्री दिग्विजे सिंग ने एक ऐसा बयान दिया जिसके जर ये राजनीती गर्मा सकती है जी हाँ दिग्विजे सिंग ने कहा है कि जिस तरह से जन्मदर घट रही है ऐसे में 2028 आने तक मुस्लिम और हिंदू की जन्मदर बराबर हो जाएगी मध्यप्रदेश के सिहारे में किसानपदियात्रा के समापन के समय टाउन हॉल में दिग्विजे सिंग आगे कहते हैं कि मुसलिम चार-चार बीविया कर लेते हैं और उससे दरजनों बच्चे पैदा कर लेते हैं 10-20 साल बाद मुसलिम बहु संख्यक हो जाएंगे और हिंदू अलप संख्यक हो जाएंगे ऐसे में मैं चुनोती देता हूँ कि ऐसे में कोई भी आए और मुझसे चर्चा कर ले देखवेजा संख्यक ने आगे कहा कि देश में हिंदू के मुकाबले मुसल्मानों की जन्मदर लगातार घट रही है 1951 से लेकर आज तक मुसल्मानों की जन्मदर जितनी तेजी से घट रही है उतनी तेजी से हिंदू की जन्मदर नहीं घटी है लेकिन आज भी मुसल्मानों की जनमदर 2.7 है और हिंदू की 2.3 है यानि की परिवार में 2.3 परिवार आ जाता है उनका 2.7 है लेकिन जिस प्रकार से जनसंख्या की जनमदर घट रही है 2028 तक हिंदू और मुसल्मानों की जनमदर बराबर हो जाएगी और उस समय पुरे देश में जनसंख्यास थर हो जाएगी जो भी बढ़ुत्री होगी वो दो हजार अटाइस तक होगी उसके बाद नहीं होगी दिखविजे सिंग ने आगे पीम नरेंडर मोदी और वैसी पर निशाना साथते हुए कहा कि एक तरफ हिंदूओं को खत्रा बता कर नरेंडर मोदी गुमराह कर रहे हैं तो वहीं दूसरी और वैसी मुसल्मानों को खत्रा बता कर वोट कमाना चाहते हैं मैं सर्फ एक ही बात कहूंगा कि न मुसलिमों को खत्रा है हिंदूओं से और ना ही हिंदूओं को खत्रा है मुसलिमों से ऐसे में अगर खत्रा किसी को है तो वो है नरेंद्र मोदी और OECG को तो ऐसे मेध धर्म पर इस सियासी जंग को लेकर आपका क्या कहना है चुनाओ भी पास आने वाले हैं फटाफट से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि अगली बार किसकी सरकार नवशकार फिर से मिलूँगी एक नई वीडियो में कुछ नए घट कुछ नए घटना और कुछ नए मुद्दो के साथ